हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC और RBNL के बारे में। IRFC में आज के दिन बहुत ही बड़ी तेज़ी देखने को मिल रही है और मैंने जो कल वीडियो में बोला था वही सेम सिनेरियो होते हुए नज़र आ रहा है। अब मैं आपको यहाँ पे ये नहीं बोल रहा हूँ कि हाँ मैंने फ्यूचर देख लिया है, ये कुछ है, ऐसा कुछ नहीं है। बाकी जो न्यूज़ निकल के आ रही थी, जो अपडेट्स निकल के आ रही थी, मैंने आपको बोला था कि इनका जो इम्पैक्ट है वो बहुत बड़ा देखने को मिलेगा और वही कुछ आज के दिन होते हुए नज़र आ रहा है। तो आखिर वो कौन सी अपडेट्स थी और यहाँ से क्या क्यू वन से पहले शेयर जो है वो चालीस रुपये के लेवल्स को टच कर सकता है और यहाँ से क्या क्यू वन में आपको एक बहुत बड़ा कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिलेगा, इन सारी चीज़ों पर हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक आप ज़रूर देखिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सो that यहाँ पे जो रीच है इस वीडियो की थोड़ी सी इंक्रीज़ हो जाए। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अब आज के ओवरऑल मार्केट के बारे में अगर हम यहाँ पे बात करें तो पंद्रह या चौदह मिनट का टाइम बाकी है क्लोजिंग में। तो सेंसेक्स में साढ़े तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट बना हुआ है अपसाइड में। निफ्टी फिफ्टी में हंड्रेड एंड थ्री पॉइंट्स का मूवमेंट है अपसाइड में। वहीं अगर आप यहाँ पे देखोगे तो निफ्टी बैंक में वन सेवेंटी थ्री पॉइंट्स हैं और निफ्टी मिड कैप में करीबन साढ़े तीन सौ पॉइंट का मूवमेंट है। यानी कि ओवरऑल अगर आप यहाँ पे देखो तो आज जब वीकली ओपनिंग हुई है तो डेफिनेटली पॉजिटिव साइड पर ही हुई है। वहीं अगर हम टॉप गेनर के बारे में बात करें, बी एल एस इंटरनेशनल साढ़े चौदह परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी, बी ई एम एल साढ़े दस परसेंट, हिंदुजा कॉपर और IRFC। वहीं अगर हम बात करें टॉप लूज़र के बारे में तो Piramal enterprises, Equitas bank, I F B industries और अवाज फाइनेंशियल्स आपको यहाँ पे साढ़े तीन परसेंट से लेके छः परसेंट तक की गिरावट दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं। अब मैं आपको डायरेक्टली लेके चलता हूँ कि आखिर IRFC में क्या कुछ चीज़ें जो हैं वो आपको देखने को मिल रही हैं। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि IRFC में आज के दिन एक बहुत बड़ी रैली देखने को मिली है। साढ़े नौ परसेंट के आसपास का मूवमेंट है और करीबन एक मिनट जब बाकी है तब साढ़े नौ परसेंट के आसपास मूवमेंटम आपको देखने को मिल रहा है। अपसाइड में अड़तीस रुपये चालीस पैसे पर शेयर जो है वो ट्रेड करते हुए नज़र आ रहा है और क्या पता यहाँ से आपको कल के दिन ही शेयर जो वो चालीस रुपये के लेवल दिखा दे, यानी कि बड़े टारगेट जो हैं IRFC में अचीव होते हुए नज़र आ सकते हैं। लगभग साढ़े नौ परसेंट की तेज़ी बन गई है। अड़तीस रुपये पचपन पैसे इसने हाई बनाया है और अपने हाईएस्ट पॉइंट के आसपास ही शेयर जो है वो ट्रेड करते हुए नज़र आ रहा है।
अब यहाँ पे अगर हम बात करें तो इसकी जो रिटर्न प्रोफाइल है वो अभी तक उतनी ज़्यादा इम्प्रेसिव नज़र नहीं आ रही थी, लेकिन अभी भी अगर आप देखोगे तो वाई टी डी यानी कि इस साल में सत्रह परसेंट के रिटर्न्स मिले हैं, एक हफ्ते में साढ़े आठ परसेंट के रिटर्न्स हैं, एक महीने में साढ़े सोलह परसेंट के रिटर्न्स हैं, तीन महीने में बीस परसेंट, छः महीने में पंद्रह और एक साल में पिचासी परसेंट के आसपास के रिटर्न्स मिल रहे हैं। लेकिन आज अगर आप देखोगे तो इतनी बड़ी तेज़ी का जो रीज़न है, न्यूज़ तो आगे मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन यहाँ पे देखो कि वॉल्यूम इतना ज़्यादा आया है आईआरएफसी में, बाईस करोड़, ट्वेंटी टू करोड़ का वॉल्यूम है, जो कि एवरेज अगर हम देखें तो तीन चार करोड़ का आता था। यानी कि अगर आप देखोगे तो फ्राइडे के दिन केवल तीन करोड़ का वॉल्यूम था, एक हफ्ते का एवरेज छः करोड़ का, यानी कि इतना बड़ा वॉल्यूम अगर आप यहाँ पे देखो तो आज के दिन देखने को मिला है बाईस करोड़ का। और वहीं अगर हम बात करें तो कुछ और भी ऐसे stocks थे जिनमें आज के दिन बहुत बड़ा वॉल्यूम देखने को मिला, जैसे कि सुजलॉन एनर्जी सर्किट लग गया इसमें तो, आईआरएफसी, आरवीएनएल, उज्जीवन बंधन बैंक में भी अगर आप देखो तो चीज़ें कुछ आज एक अप साइड में जाती हुई नज़र आई है और वॉल्यूम इनमें बहुत ज़्यादा निकल के आया। अब देखो यहाँ पे एक न्यूज़ निकल के आई थी आईआरएफसी के स्पेसिफिकली बात करें, रिट्स और आईआरएफसी का अगर आप देखोगे तो एक एमओयू साइन हुआ था और उस एमओयू में क्या बातें करी जा रही हैं कि यहाँ से आईआरएफसी के लिए और कौन सी अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती हैं जिसमें उनका जो बिजनेस एक्सपेंडेशन है वो पॉसिबिलिटी बनाई जाए। और जब ये न्यूज़ निकल के आई थी तब वो यहाँ पे शेयर में गिरावट देखने को मिली थी। मैंने आपको उसी टाइम बोला था कि ये जो न्यूज़ है एक ऐसी न्यूज़ है जो कि शेयर में बहुत बड़ी रैली ला सकती है, क्योंकि अगर आप देखोगे तो अपने पर्टिकुलर सेक्टर में तो आईआरएफसी ज़बरदस्त काम कर ही रही है, लेकिन अगर आप देखोगे तो और ज़्यादा अगर आप देखो यानी कि ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर में और ज़्यादा अगर ये मोमेंटम दिखाती है तो डेफिनेटली यहाँ से एक बहुत बड़ा बिजनेस एक्सपेंडेशन देखने को मिल सकता है। और इसमें जो रिट्स है वो यहाँ पे कंसल्टेंसी और एडवाइजरी सर्विस की तरह काम करने वाली है, यानी कि आईआरएफसी को पूरी तरीके से यहाँ पे जो एडवाइजर्स हैं वो प्रोवाइड कराई जाएगी कि कैसे और कौन-कौन से रीज़न में जो है वो जाया जाए और वहाँ से अपने बिजनेस को और ज़्यादा एक्सपेंड किया जाए। तो ये कुछ चीज़ें निकल के आई हैं जिसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है कि आज के दिन करीबन साढ़े नौ परसेंट तक की तेज़ी इस वजह से बन गई है। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो क्वार्टर वन के नंबर्स भी आपको बहुत जल्दी देखने को मिल जाएंगे, क्योंकि बारह अगस्त को तो आरवीएनएल के नंबर्स देखने को मिलेंगे और एक दो दिन पहले या एक दो दिन बाद आपको आईआरएफसी के नंबर्स भी देखने को मिल जाएंगे। चांसेस हैं कि इस बार ये नंबर्स अच्छे आएँ और इस बार शायद जो है वो डिविडेंड भी मिलते हुए नज़र आ जाए।
अब बात करें यहाँ पे आरबीएनएल के बारे में, तो आरबीएनएल में भी आज तेज़ी तो बनी, लेकिन आईआरएफसी जितनी नहीं बनी। करीबन 2.69% की तेज़ी के साथ एक सौ चौबीस रुपये पर शेयर जो है वो क्लोज होते नजर आया। इसमें चीज़ें आप सभी को पता है कि दो दिन का ओएफएस आया था और ओवर सब्सक्राइब्ड हुआ, 1.7 टाइम सब्सक्राइब्ड हुआ। इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स ने तो इतनी ज़्यादा बोली लगा दी। फिर अगर आप देखोगे तो जो ओवरऑल रिटेल इन्वेस्टर्स हैं उन्होंने भी अच्छी खासी बोली लगाई। अ, सरकार ने अपना जो ग्रीन शू ऑप्शन होता है वो भी एक्सरसाइज कर लिया, यानी कि एडिशनल जो स्टेक था वो भी यहाँ पे बेचा। और अब जो है आरबीएनएल वो minimum public share holding company जो है वो बनते हुए नज़र आ रही है। आरबीएनएल की रिटर्न प्रोफाइल वगैरह हम लोग बहुत बारी डिस्कस कर चुके हैं, तो उसका कोई मतलब नहीं बनता है। लेकिन हाँ, ओएफएस इनका जो है वो काफ़ी ज़्यादा सक्सेसफुल रहा है और अब अच्छी खासी शेयर होल्डिंग करीबन करीबन साढ़े पाँच परसेंट के आसपास, यानी कि स्पेसिफिकली बात करें तो 5.36% से स्टेक जो है गवर्नमेंट ने कम कर दिया है, जिसका मतलब ये है कि अब यहाँ पे फर्दर जो कट ऑफ है ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एक आईआरएफसी ऐसा ऑप्शन बचता है जिसमें आपको बहुत जल्दी ओएफएस वगैरह या फिर और कोई ऑप्शंस देखने को मिल जाएं, क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो आईआरएफसी में अभी भी 86% के आसपास प्रमोटर्स की होल्डिंग्स हैं, जो कि कम करना यहाँ पे मैंडेटरी होता ही है, 75% पे लाना ही चाहिए। लेकिन अभी तक तो कोई अनाउंसमेंट हुआ नहीं है। सरकार क्या चाहती है, कैसे करेगी, ये सारी चीज़ें भी अभी अनाउंस नहीं हुई है। लेकिन दूसरी कंपनीज़ में यहाँ पे ओएफएस का अनाउंसमेंट हो चुका है। तो ये कुछ चीज़ें निकल के आ रही थी जो कि मैंने आपके साथ इस वीडियो में शेयर कर दी है। तो फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।